किसान अन्नदाता भगवान की जय हो। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद नई दिल्ली के अधीनस्थ राजस्थान के मालपुरा उपखंड के अविकानगर में केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान केंद्र है, जिसके निदेशक सम्मान्य डॉक्टर अरुण कुमार जी तोमर हैं। आपके नेतृत्व में इस संस्थान ने कई सारे नवाचार, कई सारे कीर्तिमान स्थापित किए हैं। देश के कृषि मंत्री से लेकर स्थानीय जनप्रतिनिधि हो या देश भर के किसानों का आगमन हो, उन सबको लेकर आप सदैव सजग रहते हैं और यहाँ पर होने वाली नवीन तकनीकों और नवाचारों को पूरे देश भर में और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी आप फैला रहे हैं, जिसका लाभ किसान समुदाय को मिल रहा है। आइए सर से बात करते हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत।
जी नमस्कार।
जिस तरीके से सर अविकानगर का केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान केंद्र कार्य कर रहा है, बेसिकली किस तरीके का स्वरूप है, क्या-क्या कार्य यहाँ होते हैं और आगे किन नवाचारों को लेकर आप प्रयत्नशील हैं?
देखिए, जैसा कि आपने कहा, ये भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद का एकमात्र एक केंद्र है भारत सरकार का, जो भेड़, खरगोश और बकरी पालन पर काम कर रहा है। क्योंकि ये चार जो पशु हैं, गाय, भैंस, भेड़, बकरियां, इनमें सबसे जो चौथे स्थान का पशु है वो भेड़ है। और इनको पालने वाले जो किसान हैं वो भी बहुत गरीब हैं। और मैं तो ये कहूँ कि वो ऐसे तबके से आते हैं जिनकी आर्थिक स्थिति बहुत कमज़ोर है, जिनके पास ज़मीन नहीं है और घुमंतु प्रजाति से या घुमंतु जो जाति हैं उनमें से आते हैं।
जी।
तो हम हमारा संस्थान उन महत्वपूर्ण किसानों के लिए, उन महत्वपूर्ण पशु भेड़ के लिए अनुसंधान का कार्य कर रहा है और उन लोगों के लिए या भेड़ पालकों के लिए समय-समय पर बाजार की मांग को देखते हुए विभिन्न भेड़ नस्लों को हमने विकसित किया है तथा किसानों तक, भेड़ पालकों तक पहुंचाया है।
अभी सर किस किस तरीके की भेड़ की नस्लें हैं जो प्रचलन में हैं और उस पर काम हो रहा है?
हमारे संस्थान द्वारा देसी भेड़ों की नस्लों पर काम किया जा रहा है। देसी माने जो भारत के मूल रूप से भारत की हैं, उनके आनुवंशिक सुधार पे काम किया जा रहा है। इसके अलावा हमने कुछ भेड़ों को विकसित किया है जो विदेश की जो अच्छी भेड़ नस्लें हैं, जैसे मेरिनो है, रेम्बुले हैं, उनका हमने अपनी भारतीय भेड़ों के साथ संकरण करा के उनको भी हम अच्छे ऊन और मांस उत्पादन के लिए हमने भेड़ पालकों को लाए हैं और उन पे हम निरंतर उनकी प्रगति के लिए हम काम कर रहे हैं। अभी हाल फिलहाल में हम लोग एक अविशान भेड़ लेके आए हैं, क्योंकि हमारे देसी भेड़ें एक बार में एक बच्चा देती है, लेकिन हमारी ये जो अविशान भेड़ है ये एक बार में तीन से चार बच्चे देती है। तो जो किसानों की आय उन या उन्नति कैसे होगी, कैसे उनकी आमदनी बढ़ेगी, तो अविशान जैसी भेड़ों को पालकर दुगनी तिगनी आय उनकी प्राप्त हो सकती है।
एक सर किसानों के मेले राज्य सरकार कृषि विभाग करता रहता है, अविकानगर सेंटर किसानों की ट्रेनिंग के लिए, उनके नवाचारों के लिए, उनकी तकनीकों को जनता तक, प्लेटफॉर्म तक लाने के लिए क्या विशेष नवाचार कर रहा है?
हमारा संस्थान साल में एक या दो मेले बड़े स्तर पर करता है। इसके अलावा छोटी छोटी किसान गोष्ठियाँ कई बार संस्थान में और कई बार भेड़ पालकों के गाँव में भी हम जाकर करते हैं। मैंने जब से ये कार्य संभाला है तब से हमने इस को बहुत बड़ा वृद्ध रूप दिया है और जितने भी कृषि विज्ञान केंद्र हमारे जितने देश में हैं, इनके साथ इनके रीजन भी हम लोग वर्कशॉप करते हैं। तीन वर्कशॉप हम अलग अलग क्षेत्र में कर चुके हैं। चौथी हमारी दक्षिण भारत के जितने भी कृषि विज्ञान केंद्र हैं उनके साथ होने जा रही है। इसके अलावा हमारे बहुत सी परियोजनाएं हैं, जैसे अनुसूचित जनजाति उत्थान परियोजना है परियोजना है, ऐसे ही ट्राइबल सब प्लान परियोजना है। उनमें भी हम उनके जो पंजीकृत जो एरिया हैं उनके किसानों को भेड़ बकरी और खरगोश पालन के माध्यम से कैसे उनकी आमदनी सुधरे, इस पर भी हमारे संस्थान द्वारा विभिन्न परियोजना के माध्यम से कार्य किया जा रहा है, ताकि उनको छोटे पशुओं के सहयोग से उनको बड़ा या वर्ष भर रोजगार प्राप्त किया जा सके, ऐसा हमारा प्रयास है।
सर, जनरली जैसे मान लो इस इंटरव्यू को भी देखेंगे या संस्थान के बारे में जानते हैं, तो किस तरीके से कॉमन मैन यहाँ पर आ सकता है, क्या जानकारी प्राप्त कर सकता है, वो किस तरीके से आपके नवाचारों का लाभ ले सकता है?
आ, पहले हमारा ये संस्थान, मैं आपको बताऊं, किसानों के लिए है और पिछले कुछ सालों से हमने किसानों के लिए यहाँ पे एक सिंगल विंडो एटिक सेंटर खोला है। उसमें किसान अपनी भेड़ बकरी, इवन गाय भैंस और खेती से संबंधित जितनी भी उनकी समस्याएं हैं उनका वो यहाँ पर आके निराकरण कर सकता है, उनका समाधान मिल सकता है। इसके अलावा संस्थान में जो ट्रेनिंग का जो माध्यम है, इसमें हम लोग दो तरह के ट्रेनिंग कराते हैं।
जी।
एक तो राज्य सरकार की जो आत्मा परियोजना है उसके माध्यम से हम तीन दिवस की ट्रेनिंग कराते हैं। इसके अलावा ट्रेनिंग के प्रेशर को देखते हुए देश भर का, क्योंकि केंद्र सरकार का संस्थान है, हम लोगों ने एक सेल्फ फाइनेंस ट्रेनिंग प्रोग्राम चलाया है जो आठ दिन का है, जो भेड़ बकरी और खरगोश पालन के वैज्ञानिक सभी पहलुओं पर हम लोग उसमें ट्रेनिंग देते हैं।
जी।
हैंड्स ऑन ट्रेनिंग है, उनको करके सिखाया जाता है, बताया जाता है, ताकि वो आत्मनिर्भर बन सकें।
जी।
इसमें हम प्रतिदिन एक हज़ार रुपये उनसे शुल्क लेते हैं और वो खुशी खुशी देते हैं। आज मैं आपको बताऊंगा कि हमारे यहाँ अभी वेटिंग चल रही है इसकी और डेली प्रेशर आ रहा है कि साहब आप इस ट्रेनिंग को चार नहीं छः की संख्या में करें। तो इस प्रकार से संस्थान किसानों के द्वार तक और किसानों का संस्थान के अपने यहाँ तक हम लोगों ने अपने द्वार खोले हुए हैं। चौबीस घंटे हमारी टीम किसानों के लिए काम करती है और हम ऐसे किसानों को एज ए मेंटर तैयार कर रहे हैं जो हमारे प्रतिनिधि के रूप में गांव में बैठ के हमारे छोटे पशुओं की चर्चा करे, हमारा मुख्य उद्देश्य है कि जो गरीब किसान हैं, जो सीमांत किसान हैं, उनकी आमदनी वर्ष भर इनके द्वारा होती रहे।
एक सर, जिस तरीके से टीम की बात आई, कितनी बड़ी टीम है, कितने बड़े रिसोर्सेस हैं, कितना बड़ा एरिया है, तो इसका पूरा स्वरूप कैसा है?
हमारे संस्थान यहाँ मुख्य केंद्र अविकानगर में है। इसके तीन सब केंद्र और हैं। एक आपके राजस्थान में बीकानेर में है, एक हिमाचल प्रदेश के कुल्लू क्षेत्र में है और एक साउथ में कुड़ई कनाल में मनानूर में है। यहाँ पर हमारे वैज्ञानिक तकनीकी जो क्षेत्र के एक्सपर्ट हैं वो किसानों के साथ मिलकर काम करते हैं और विभिन्न नई नई टेक्नोलॉजी हम लोग लेके आते हैं। जैसे मैंने नस्ल की बात की, इसी प्रकार से भेड़ों को सस्ता और अच्छा चारा वर्ष भर कैसे प्राप्त हो, इसकी भी हमने टेक्नोलॉजी बनाई है, साइलेज बनाया है, हे बनाई है और दाने के रूप में भेड़ को संपूर्ण उसके शरीर की आवश्यकता पूरी हो, पैलेट्स के रूप में भी हमने दाना बनाया है। इसी प्रकार के हमारे जो स्वास्थ्य वैज्ञानिक हैं उन्होंने एक पूरे वर्ष भर का एक स्वास्थ्य कैलेंडर बनाया है जिससे कि भेड़ों में होने वाली मृत्यु दर को कम किया जा सके और इस प्रकार से पंद्रह से बीस अतिरिक्त बच्चे किसान को मिल जाते हैं। यदि एक बच्चे की बात करूं पाँच से सात हज़ार, तो पंद्रह की आप बात कर लें तो कितना उनको वर्ष भर में मात्र पचास रुपये एक पशु पे लगा के वो कमा सकता है। तो ये सब प्रयास हमारे संस्थान द्वारा किए जा रहे हैं। इसके साथ वैल्यू एडिशन पे हम लोग काम कर रहे हैं, क्योंकि हमारा किसान पोस्ट हार्वेस्ट पे काम नहीं करता है। भेड़ों की ऊन से कैसे ज़्यादा उत्पादन लिया जाए, जैसे आमदनी बने, ऐसे ही भेड़ की ऊन और मांस से और दूध से क्या-क्या उत्पाद बने ताकि किसानों को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो सके।
जैसे टीम और रिसोर्सेज कितने हैं यहाँ एरिया के अनुसार?
पहले के मुकाबले वैज्ञानिकों की तकनीकी जो अधिकारी हैं उनकी संख्या थोड़ी कम हुई है, लेकिन हमारे भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद का निरंतर प्रयास है कि इस कमी को पूरा किया जा सके। और हाल फिलहाल में जो हमारा सिलेक्शन बोर्ड है वो प्रयास कर रहा है कि जल्दी से जल्दी वैज्ञानिकों की जो कमी आई है उसको पूरा कर सके। ऐसे ही हमारे टेक्निकल जो एक्सपर्ट हैं इनकी भी भर्ती अभी पीछे एग्ज़ाम हुआ है और आने वाले कुछ समय में यहाँ पे टेक्निकल ऑफिसर्स की भी भर्ती होगी। तो जो संसाधन है यहाँ पर्याप्त हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है और हमारा संस्थान निरंतर भेड़ बकरी और खरगोश पालन के क्षेत्र में कार्य कर रहा है।
सर, केंद्र सरकार का संस्थान है, राज्य सरकार की कृषि परियोजनाओं के साथ किस तरीके से समन्वय बिठाकर और बेहतर किए जाने का आपका एक टारगेट है या राजस्थान के किसानों को ज़्यादा लाभ मिल सके उसके लिए?
हमारा लगातार हम लोग राजस्थान सरकार से या यहाँ क्षेत्र जो भी सरकार है इनसे हम मिलते रहते हैं, इनके अधिकारियों को यहाँ बुलाते रहते हैं। हम भी जयपुर में हमारा जो गेस्ट हाउस है, मीटिंग है, वहाँ पे हम मीटिंग करते हैं और जो राजस्थान सरकार की जो अधिकारी हैं उनके साथ मिलकर उनकी परियोजनाओं में हम लोग निरंतर प्रयास करते रहते हैं। राजस्थान की बात करें तो पहले यहाँ पे एक भेड़ अनुसंधान केंद्र, भेड़ एवं ऊन विकास एक संस्थान होता था, वो किन्हीं कारणों से बंद हो गया। तो मेरा प्रयास है कि वो सरकार दोबारा से तैयार करे। उसी सिलसिले में मैंने यहाँ के जो निदेशक हैं डॉक्टर भवानी सिंह राठौर पशुपालन के, उनको यहाँ बुलाया और हमारे संस्थान की विभिन्न गतिविधियों से अवगत कराया। वो यहाँ की सभी कार्यविधि को देखकर काफ़ी प्रभावित हुए और जो पशुपालन आयुक्त हैं मिस्टर किशन कुणाल जी, उन्होंने भी यहाँ पे पूरा एक दिन, वो दो घंटे के हिसाब से आए थे, लेकिन यहाँ की गतिविधियों को देखते हुए उन्होंने पूरा एक दिन यहाँ पे व्यतीत किया और यहाँ की सभी गतिविधियों को जाना और साथ मिलके काम करने का उन्होंने कहा। तो मैंने उनसे अनुरोध किया कि साहब राजस्थान में भी जो भेड़ विकास, भेड़ ऊन विकास एक केंद्र होता था, इसकी दोबारा से स्थापना की जाए और हमारा संस्थान इसमें आपको पूर्ण सहयोग करेगा। इसके साथ ही जो फतेहपुर में जो भेड़ भेड़ फार्म है उसको भी हमने वैज्ञानिक रूप से, टेक्निकल रूप से एडोप्ट किया है और अब वहाँ पे हमारे संस्थान की विकसित अविशान भेड़ और दुम्बा भेड़ को वहाँ पे हमने स्थापित किया है और वहाँ के जो हाउसिंग है उसको भी हमने बदला है। हमारे वैज्ञानिकों ने उनके हाउस कैसे होंगे उसको डिजाइन किया है और अभी हाल फिलहाल उन्होंने वहाँ पे काम शुरू कर दिया है, फतेहपुर जो लक्ष्मणगढ़ के पास है। आने वाले समय में और अच्छे इसके परिणाम होंगे।
बिल्कुल। तो ये थे डॉक्टर अरुण कुमार तोमर जी, जिन्होंने अविकानगर के केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान केंद्र की संपूर्ण जानकारी आप सबके बीच में रखी। भारत के महान किसान नेता के रूप में विख्यात रहे पूर्व केंद्रीय मंत्री और राजस्थान किसान आयोग के अध्यक्ष एवं राजस्थान की सरकार में कई बार कैबिनेट मंत्री रहने वाले प्रोफेसर सांवरलाल जाट साहब के जीवन दर्शन पर हम एक विशेष documentary film JVP media group की तरफ से बना रहे हैं, जिसका प्रसारण 9 अगस्त को गोपालपुरा अजमेर में बड़े कार्यक्रम में किया जाएगा। सांवरलाल जी की स्मृतियाँ बहुत से लोगों के जेहन में है। उनकी स्मृतियों को अक्षुण्ण बनाए रखने के लिए और उन्हें जन जन तक पहुंचाने के लिए हम रोज़ किसी न किसी खास शख्सियत का एक इंटरव्यू करते हैं। आज की श्रृंखला में हमारे बीच में है डॉक्टर अरुण कुमार जी तोमर, जो अविकानगर मालपुरा स्थित केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान केंद्र के सम्मानित निदेशक हैं। सर, सांवरलाल जी से आप कार्यक्रमों के माध्यम से, कृषि मेलों के माध्यम से मिले हैं, वो राजस्थान किसान आयोग के अध्यक्ष रहे हैं। किस रूप में उस महान शख्सियत को देखते हैं?
देखिए साहब, अच्छा और सच्चा किसान नेता के रूप में मेरे दिल में उनके लिए हमेशा सम्मान रहा है और रहेगा। सही मायने में जो एक किसानों को नेतृत्व जिस आदमी ने प्रदान किया, जिनको मैं जानता हूँ, मैंने जब यहाँ ज्वाइन किया तो उन्नीस सौ पचानवे से मैं लगातार माननीय मंत्री जी जो हमारे लोगों के दिलों में बसते हैं, उनसे मेरा संपर्क रहा। वो सही मायने में किसानों की आवाज़ उठाने वाले, बहुत ही ईमानदार, सरल और सीधे स्वभाव के व्यक्ति रहे हैं, जिन्होंने हमेशा गाँव में रहने वाले लोगों को अपनी प्राथमिकताओं में स्थान दिया है और हमारे संस्थान से भी वो सिर्फ किसानों के मुद्दों को लेकर जुड़े रहे हैं। उन्होंने कई बार हमसे कहा कि डॉक्टर साहब, हमारे जितने भी भेड़ पालक हैं या बकरी पालक हैं, कई बार उनका कहना था कि बहुत कम लोग बकरी और भेड़ पालते हैं, तो हमारी दूसरे पशुओं पे भी हम ध्यान दें। तो मेरा उनसे यही कहना था कि साहब आप अपनी समस्याएं लाएं, आपको सदा ही संस्थान से सहयोग मिलेगा। तो हमारे संस्थान ने उनकी हर बात को रखा है और वो कई बार मंत्री रहते हुए भी, मंत्री ना रहते हुए भी संस्थान से जुड़े रहे हैं और हमसे उनका संपर्क किसान को लेके हमेशा रहा है। तो
एक सर मैं निवेदन करूंगा, उनके साथ किसी कार्यक्रम में या उनकी कोई बात जो आप कोट करना चाहेंगे कि उनके साथ का एक वाक़या इस तरीके का है जो लोगों को मोटिवेट कर सके।
उनका मानना और उनका मुझे कहना रहा कि किसान हमारी प्राथमिकता है। हम जिस रास्ते से आते हैं, जहाँ से हम आते हैं, वो चीज़ मजबूत होनी चाहिए। ये मेरे जहन में है और मैं हमेशा उनके इस बात को पूरी तवज्जो देता हूँ और अपने हर व्याख्यान में या जहाँ भी मैं जाता हूँ, किसान और जवान का सम्मान की मैं हमेशा बात रखता हूँ और मैं उनकी इस बात को हमेशा याद रखता हूँ।
प्रोफेसर सांवरलाल जी जाट साहब के एक डॉक्यूमेंट्री हम जेवीपी मीडिया की तरफ से बना रहे हैं और भी ऐसे महापुरुषों पर समयबद्ध रूप से हम आगे कार्य करते रहेंगे। किस रूप में देखते हैं इसको?
आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। एक सही आदमी को सही माध्यम से, मैं तो कहूँ कि वो स्वर्गीय हैं तो उनको श्रद्धांजलि के रूप में उनकी विचारधारा को ज़्यादा से ज़्यादा किसानों तक, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने का काम इस रूप में आप कर रहे हैं। मेरी सारी शुभकामनाएं सच्चे दिल से आपके साथ है कि आप बहुत सच्चे और अच्छे व्यक्ति के लिए, उनके व्यक्तित्व के लिए और आप काम कर रहे हैं। मेरी आपको शुभ शुभकामनाएं।
धन्यवाद सर। तो फिर हम और एक नई शख्सियत के साथ में सांवरलाल जी के विचारों को और उनके व्यक्तित्व को जानने का विनम्र प्रयास करेंगे। जय किसान, जय जवान।